तो hey guys, welcome back to the channel. तो गाइज़ लगभग दो सप्ताह से मैं अभी यूट्यूब पे video नहीं बना पा रहा था। रीज़न मैंने Instagram पे बताई थी आप सबको कि मैं अभी गांव आया हूँ और यहाँ पे मेरे अंकल जी की डेथ हो गई थी, जिसकी वजह से गैप हो गया और video मैं नहीं बना पा रहा था और घर पे काम भी चल रहा था। और बीच में एक video मैंने डाली थी जो कि मैंने पहले रिकॉर्ड करी थी। तो अभी बीच में मतलब बारह से तेरह दिन के बीच में मैंने एक भी video नहीं बनाया। तो वापस अभी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, कंसिस्टेंसी बिल्कुल बरकरार रखेंगे। अभी रेगुलर video आपको देखने को मिलेगा। तो स्टार्ट कर रहा हूँ मैं unboxing video से। तो इस गैप के बीच में मैंने एक प्रोडक्ट ऑर्डर किया था जो कि था Bristol paper, brustro brand की। वो मैंने परचेस करी थी अमेज़ोन से, जो कि आ चुकी है। और इस video में आपको unboxing और इसका फर्स्ट इंप्रेशन मैं आपको बताने वाला हूँ और ये भी बताऊँगा कि आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूँगा। तो गाइस प्रोडक्ट को खोलते हैं और देखते हैं हमारा प्रोडक्ट कैसा आया है। यहाँ पे मैं अमेज़ोन के पैकेजिंग से इतना ज़्यादा इंप्रेस नहीं हूँ, क्योंकि एक कॉर्नर जो था वो मुझे मुड़ा हुआ मिला था हल्का सा, जो कि आगे हमें प्रॉब्लम क्रिएट करेगा हमारे लिए। वहाँ पे मार्क रह जाता है जो कि बिल्कुल अच्छा नहीं दिखता है। तो पैकेजिंग पे थोड़ा सा काम करना चाहिए अमेज़ोन को। बाकी प्रोडक्ट को हम खोलते हैं, देखते हैं। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ, अगर आप मुझे Instagram पे फॉलो करते हो या फिर मेरे videos आपने पहले देखे हुए हैं ध्यान से, तो आपको ये पता होगा कि मैं आइवरी या कार्ट्रेज सीट यूज़ करता हूँ रेगुलरली। Bristol paper मैंने आज तक यूज़ नहीं किया है, तो ये मेरा फर्स्ट टाइम होगा Bristol paper के साथ। और ऑन पेपर अगर आप देखो कहीं पे भी सर्च करके, तो आपको ये चीज़ ज़रूर पता चलेगा कि Bristol paper बेहतर होता है आइवरी या कार्ट्रेज सीट से। अब वो क्यों होता है वो चीज़ मैं आपको डिटेल में फिर कभी बताऊंगा। तो यहाँ पे मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि दोनों में डिफरेंस क्या है। एक्चुअली डिफरेंस इनकी मैन्युफैक्चरिंग में है, किस तरीके से बनता है उसमें डिफरेंस है। अब जो कार्ट्रेज सीट होती है वो सिंगल वुडन पल्प से बनी होती है। अब आपको अगर नहीं पता वुडन पल्प क्या होता है, आप गूगल पे सर्च कर लो, आपको पता चल जाएगा। तो एक ऐसा मान के चलो कि एक सिंगल लेयर होती है। जैसे आपने हायर थिकनेस की सीट आपने परचेज़ करी तो वो वो भी एक सिंगल लेयर होगा। लेकिन Bristol paper क्या होता है, अलग अलग प्लाईवुड सॉरी अलग अलग लेयर से बना होता है, ठीक है। उसमें फ़िल्टर होते हैं और बहुत सारी चीज़ें ऐड की होती है, जिससे जो पेपर की रेसिस्टेंस है वो बढ़ जाती है। आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी पढ़ोगे सीट के ऊपर जो लिखी हुई है, आप ध्यान से पढ़ो तो आपको यहाँ पे लिखा हुआ है कि हंड्रेड परसेंट लैग्निन फ्री, और इसकी जो रेसिस्टेंस है, इरेजर को हम बार बार यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं बिना डैमेज के। ये चीज़ आपका वहाँ पे लैग होता है, मतलब कि वहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता इतना। वहाँ पे अगर आप बार बार इरेजर अप्लाई करते हो तो धीरे धीरे जो सीट है वो डैमेज होने लग जाती है। तो ये चीज़, ये एडवांटेज ज़रूर है यहाँ पे। और टेक्सचर मैं आपको बता दूँ, टेक्सचर यहाँ पे आपको मैंने जो परचेस करी है वो है मीडियम सरफेस। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको टेक्सचर का क्लोज व्यू दिखाता हूँ, अगर आप देख पाओ इसका टेक्सचर आपको समझ में आएगा किस तरीके का टेक्सचर है। और दोनों साइड ऑलमोस्ट सिमिलर है, एक साइड थोड़ा सा स्मूथ है, दूसरे साइड हल्का सा आपको टेक्सचर ज़्यादा मिलेगा।
तो गाइस हम बात कर लेते हैं फर्स्ट इंप्रेशन की। तो अभी तक मुझे ये सीट बहुत अच्छी लगी है, क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी है, टेक्सचर भी इसकी बहुत कंसिस्टेंट है, मीडियम सरफेस है तो टेक्सचर भी मीडियम, जो यहाँ पे टिथ है जो सीट का वो काफ़ी अच्छा विजिबल भी है और कंसिस्टेंट है और कंप्रेस्ड है। तो क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी है। थिकनेस जो हमने मंगवाया था उतनी तो है ही। बाकी अब हम इस पर कुछ ड्रॉ करके देखते हैं, कुछ शेड करके देखते हैं और किस तरीके से शेडिंग होती है और कैसा एक्सपीरियंस रहता है वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे कुछ पेंसिल्स मैं पेंसिल के शेडिंग में अप्लाई करूँगा और वो पेंसिल मैं यूज़ कर रहा हूँ जो कि मैं रेगुलरली यूज़ करना पसंद करता हूँ। आर्टलाइन की पेंसिल मैंने रख रखी है अलग अलग ग्रेड्स की, वो ट्राई करके देखेंगे। Mechanical pencil point three M M की रखी है, पॉइंट नाइन एम एम की, पॉइंट फाइव एम एम की। तो सारी बेसिक चीज़ें जो मैं रेगुलर अप्लाई करता हूँ, रेगुलर मैं यूज़ करता हूँ, वो मैं यहाँ पर रख ले रहा हूँ। तो गाइस शेडिंग के एक्सपीरियंस भी अभी तक इस सीट के साथ काफ़ी अच्छी लगी है मुझे और बहुत ही ईजिली मैं स्ट्रोक्स को कंट्रोल कर पा रहा हूँ अलग अलग प्रेशर के साथ और उसको मिक्स भी कर पा रहा हूँ। अब देखो सामने आपको दिखेगा कि बहुत ही ईजिली मैं स्ट्रोक्स को कंट्रोल कर रहा हूँ और धीरे धीरे मैं प्रेशर जब रिलीज़ कर रहा हूँ तो जो टेक्सचर बन रहा है बहुत ही स्मूथ बन रहा है और बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स भी हो रहा है। तो अगर मैं कंपेयर करूँ आइवरी और कार्ट्रेज से तो कहीं ना कहीं ईजी ज़रूर है यहाँ पे स्ट्रोक्स को कंट्रोल करना, बट इसका मतलब ये नहीं है कि हम उसको यूज़ करना छोड़ देंगे। आइवरी सीट और कार्ट्रेज सीट में प्रैक्टिस करोगे आपको बहुत कुछ सिखाएगा वो। और अगर आपको लगता है कि वहाँ पे उस सीट पे आप अच्छे ड्राइंग नहीं बना सकते हो तो मेरा प्रीवियस सारे वीडियोस देख सकते हो। हाइपर रियलिस्टिक से लेके बेसिक ड्राइंग सारी चीज़ें मैंने आइवरी सीट पे करी हैं, कार्ट्रेज पे करी हैं।
तो वहाँ पे भी आप कर सकते हो। थोड़ा सा मुश्किलों का सामना ज़रूर करना पड़ेगा, वो चीज़ आपके लिए इन फ्यूचर आपको बहुत ही चीज़ें सिखाती है, ठीक है। जैसे आप ब्रिस्टल में या फिर और भी एक्सपेंसिव सीट्स में शिफ्ट करते हो, आपके लिए काम ज़रूर आसान हो जाता है, लेकिन सीखने को थोड़ा कम मिलता है। तो अगर आप एक्सपीरियंस हो, अगर आप एक्सपर्ट हो गए हो, तो आप एक्सपेंसिव जो सीट्स हैं वो यूज़ कर सकते हो। वैसे ये जो सीट है वो एक्सपेंसिव नहीं है ज़्यादा। अगर आप पर सीट की मैं बात करूँ, ये जो मैं सीट यूज़ कर रहा हूँ वो ए थ्री साइज़ की है। इसे अगर मैं एक सीट की जो मुझे प्राइस पड़ी थी वो पंद्रह रुपये थी। अगर ए फोर में डिवाइड करूँगा तो मुझे एक सीट की प्राइस लगभग सात से आठ रुपये पड़ेंगे। तो महंगी नहीं है, सस्ती है। बट आइवरी सीट प्रैक्टिस के लिए और कार्ट्रेज सीट प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छी है, क्योंकि वहाँ पे इतना आसान नहीं होता प्रेशर को कंट्रो सॉरी स्ट्रोक्स को कंट्रोल करना। तो वहाँ आप बहुत सारी चीज़ें सीखते हो, और अगर वहाँ पे आपने बहुत अच्छी ड्राइंग बना ली उस सीट पे, तो जैसे ही आप ब्रिस्टल पे और इस इस टाइप के सीट्स पे शिफ्ट करते हो तो आपके लिए काम और भी आसान होता है और और भी अच्छे तरीके से आप ड्रॉ कर पाते हो। तो गाइज़ लास्ट में मैं आपको अपने ओपिनियन बताता हूँ। अगर आप पूछोगे कि क्या मुझे ये सीट परचेस करनी चाहिए, क्या ये सीट जो है वो वैल्यू फॉर मनी है, तो हाँ बिल्कुल है। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, टेक्सचर बहुत ही कंसिस्टेंट है। आपको इतने प्राइस में आपको बहुत ही अच्छी सीट मिल रही है। प्राइस भी इसकी ज़्यादा नहीं है, आप परचेस कर सकते हो। तो मेरे तरफ से थम्स अप है, आप जाके परचेस करो। बट हाँ, आइवरी सीट आपको बहुत कुछ सिखाएगी। मैंने बहुत कुछ सीखा है आइवरी और कार्ट्रेज में। वहाँ पे टफ ज़रूर है ड्रॉ करना, बट वहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ें, बहुत ही हाई लेवल की ड्राइंग भी आप वहाँ पे बना सकते हो। मुश्किलों का सामना ज़रूर करना पड़ेगा, लेकिन उससे आप बहुत कुछ सीखोगे। तो बस गाइस आज की video में इतना ही। अगर video आपको अच्छा लगा, video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो मिलेंगे बहुत जल्द अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय।